नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मिथुन राशि के जो व्यक्ति होते हैं उनका कार्य क्षेत्र नौकरी के बारे में किस प्रकार का होता है, या फिर ऐसा कौन से कार्य क्षेत्र है जिसमें वो अपना career कर सकते हैं। इसी विषय पर चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों का जो career है या फिर जो नौकरी है वो कौन से क्षेत्र में होनी चाहिए, इस संदर्भ में वीडियो अपलोड हो रहे हैं। आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मिथुन राशि की जो व्यक्ति होते हैं उनका career कौन से क्षेत्र में होना चाहिए। सबसे पहले जो career है वो जान लेना, या फिर career कौन से क्षेत्र में है या हो, या फिर नौकरी कौन से क्षेत्र में की जाए, इसके संदर्भ में आपको अपने जो दृष्टि है, अपना जो स्वभाव है, अपना जो मूल रूप है वो जान लेना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। कई दफ़ा ऐसे हो जाता है कि हम नौकरी एक प्रकार की करते हैं और हमारा जो व्यक्तित्व होता है वो पूरी तरह से अलग होता है। अब इस विषय में होता यही है कि पूरी ज़िंदगी भर हम नौकरी करते हैं, लेकिन उससे जो मज़ा आना बोलते हैं, हैप्पीनेस जिसे हम कहते हैं, वो नहीं मिल पाता। थोड़ा स्ट्रेस में ही हम रहते हैं, क्योंकि नौकरी पर हम कम से कम आठ से दस घंटे तो होते ही हैं, और अगर वो वातावरण आपके स्वभाव के विपरीत हो तो उसका जो परिणाम है वो नेगेटिवली आपके संपूर्ण व्यक्तित्व पर हो जाता है। इसी वजह से अगर आपको नौकरी करनी है तो उस नौकरी के लिए आपका व्यक्तित्व जो है वो पूरी तरह से तैयार है या नहीं, या फिर अनुकूल है या नहीं, वो जान लेना बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है। ज्योतिषीय शास्त्र, ज्योतिष शास्त्रीय दृष्टया अगर मिथुन राशि के, मिथुन राशि के बारे में अगर देखा जाए तो काल पुरुष के कुंडली में तीसरे स्थान पर आने वाली राशि है। इस राशि का जो स्वामी है वो बुध है। यह पुरुष राशि है, यह द्विस्वभाव की राशि है और इस राशि का जो तत्व है वह वायु तत्व है। इस लिहाज से अगर देखा जाए तो इनका जो स्वभाव होता है वो बहुत ज़्यादा टॉकेटिव होता है, मतलब इन्हें बोलना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। कई वक्त तक, समय तक इस राशि के जो व्यक्ति होते हैं वो बोल सकते हैं। इनकी ग्रास्पिंग काफ़ी अच्छी होती है, आकलन शक्ति, ग्रहण शक्ति इनमें काफ़ी अच्छी देखी जाती है। हर एक विषय पर, कई विषयों पर इनको ज्ञान होता है। सामने वाले व्यक्ति को किस तरह से उनको बोलने पर मजबूर करना है, मजबूर करना है मतलब किस तरह से उनके साथ कम्युनिकेशन करना है, यह बात इस राशि के जो व्यक्ति होते हैं काफ़ी अच्छी तरीके से आता है। और बोलते समय इनके वाणी में भी अगर देखा जाए तो तीखापन बिल्कुल भी देखा नहीं जाता। ये इनका बहुत बड़ा एसेट होता है। एक तो वो बहुत ज़्यादा क्यूरियस होते हैं। क्यों, कब, कैसे, मतलब क से शुरू होने वाले बहुत सारे प्रश्न इनके पास होते हैं और उनके उत्तर भी ये जान लेते हैं। इस वजह से बहुत विषयों पर इन्हें ज्ञान होता है। यह बात इनमें देखी जाती है। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, इन्हें घूमना फिरना बहुत ज़्यादा पसंद आता है और अगर सामने वाले व्यक्ति अगर सामने वाला व्यक्ति के साथ अगर इनका बोलना हो तो वे कई घंटों तक बोल सकते हैं किसी पर विषय, किसी भी विषय पर। तो इनको ये बात बहुत ज़्यादा भाती है या फिर इनके नेचर में ही वो बात देखी जा सकती है। तो यही इनका जो मूल रूप है, अगर इससे रिलेटेड अगर इनको जॉब मिल जाए तो फिर इनका जो career है वो काफ़ी अच्छे तरीके से आगे बढ़ सकता है। थोड़ा सा एक नेगेटिव पॉइंट इनमें देखा जाता है कि फिजिकल वर्क, शरीर जो मेहनत होती, शारीरिक जो मेहनत होती है वो इनमें देखी नहीं जाती, क्योंकि फिजिकली ये इतना दृढ़ देखा, ये इतने दृढ़ नहीं देखे जाते। इस वजह से जिस विषय, जिस क्षेत्र में फिजिकल वर्क ज़्यादा हो वह क्षेत्र इनको वैसे पसंद नहीं आते। तो चलिए हम जान लेते हैं कि ऐसे कौन से क्षेत्र है जो कि इनके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं। जैसे कि बैंकिंग का जो क्षेत्र है वो इनके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है या फिर इसमें वो काफ़ी ज़्यादा आनंद ले सकते हैं। टूर्स एंड ट्रैवल्स की जो इंडस्ट्री होती है जिसमें घूमना फिरना होता है, लोगों से बातचीत करनी होती है या फिर लोगों को अपनी बात किस तरह से कही जाए इसके बारे में भी, और इस राशि के बारे में ये कभी नहीं देखा जाता कि किसी जो व्यक्ति जाने पहचाने नहीं होते उनके साथ किस तरह से बोलना है। इनका कम्युनिकेशन काफ़ी अच्छा होता है और कई भाषाओं पर इनका कमांड ज़्यादा अच्छा आता है और कई जो भाषाएँ होती हैं, लैंग्वेजेस होते हैं, वो इनको काफ़ी काफ़ी अच्छे तरीके से बोलने भी आती हैं। तो इस वजह से भी टूर्स एंड ट्रैवल्स की इंडस्ट्री होती है, इसमें यह जो व्यक्ति होते हैं वो काफ़ी आगे बढ़ सकते हैं। उसी प्रकार अकाउंटेंट की जॉब है, मतलब ऑफिस में अकाउंटेंट, टैली क्लर्क की जो काम है, इसमें भी यह जो नौकरी होती है इसमें भी ये व्यक्ति आगे जा सकते हैं। टीचिंग, एजुकेशन जो फील्ड होता है इसमें मतलब किसी को सिखाना, अभी ये देखिए सिखाने की जो बात होती है यह भी काफ़ी स्पेशल होती है। इसमें एक तो आपको सामने वाले व्यक्ति से क्या साथ कम्युनिकेशन काफ़ी अच्छा होना चाहिए और किस तरह से अपनी बात रखनी है इस पर भी आपको काफ़ी अच्छा कमांड होना चाहिए। तो ये बात मिथुन राशि के व्यक्ति में काफ़ी अच्छे तरीके से देखी जाती है। उसी प्रकार रेलवे या फिर एयर का एयर का मतलब विमानों में जो घूमना फिरना है, रेलवे की जो जॉब है इसमें भी ट्रैवलिंग से रिलेटेड जो भी जॉब है इसमें भी मिथुन राशि के जो व्यक्ति होते हैं वो काफ़ी अच्छे तरीके से आगे बढ़ सकती है। प्रिंटिंग इंडस्ट्री है, इसमें भी यह जो राशि के जो व्यक्ति होते हैं वो काफ़ी अच्छे तरीके से आगे बढ़ सकते हैं। मतलब जो मैंने शुरुआत में कहा कि इस राशि के जो व्यक्ति होते हैं इनमें जो बोलने की ताकत काफ़ी अच्छी होती है, उनका कम्युनिकेशन काफ़ी अच्छा होता है। दूसरी ज़्यादा महत्व बौद्धिक स्तर के जो भी जॉब है, जो जो भी क्षेत्र है, इसमें इंटेलेक्ट लेवल के जो भी क्षेत्र, जैसे कि टीचिंग का फील्ड है, एजुकेशन का जो फील्ड है, इसमें इस राशि के व्यक्ति काफ़ी आगे बढ़ सकते हैं। या फिर टूर्स एंड ट्रैवल्स की जो क्षेत्र है इसमें भी मतलब कई जगहों का ज्ञान होना या फिर लैंग्वेज पे कमांड होना इस राशि की खासियत देखी जाती है। तो इससे ही रिलेटेड जो भी जॉब है उसमें मिथुन राशि की जो व्यक्ति होती है वो काफ़ी आगे बढ़ सकती है। अब ऐसे कौन से जॉब है जो इनको नहीं भाते? जैसे कि इसके पहले भी मैंने कहा कि जिस क्षेत्र में बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन है उस क्षेत्र में ये जो राशि है वो ज़्यादा, क्योंकि इस राशि को मालूमात तो काफ़ी होती है, काफ़ी विषयों की होती है, लेकिन इन डेप्थ जिसे हम कहते हैं वो जानकारी वो ज़्यादा नहीं रखते या फिर उनको वो पसंद भी नहीं आती। तो जिस जिस क्षेत्र में साइंटिस्ट के जो भी क्षेत्र है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा एकाग्रता लगती है या फिर बहुत ज़्यादा इन डेप्थ सोच लगती है, या फिर जिस क्षेत्र में आपको डिसीज़न बार बार लेने होते हैं या फिर डिसीज़न फटाफट लेने होते हैं, तो वह क्षेत्र भी ये यह जो राशि उनको पसंद नहीं आता, क्योंकि इस राशि में थोड़े से डिसीज़न पावर कम होती है। कोई भी डिसीज़न लेना है नहीं लेना है वो जल्दी से ले नहीं पाते। वही बात होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी से वो थोड़ा बचते भी है, थोड़े से आ, मतलब थोड़े से वो डरते हैं, मतलब डिसीज़न लेने में कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा कम होता है इनमें। तो उस क्षेत्र में या फिर डिसिप्लिन के जो भी डिपार्टमेंट है, जैसे कि मिलिट्री है या फिर फायर ब्रिगेड है, पुलिस है, इस प्रकार के जो क्षेत्र है इसमें भी इस राशि के जो व्यक्ति होते हैं वो ज़्यादा नॉर्मल नहीं रह सकते। अभी देखिए होता यही है कि आपकी ये जो मैंने बात कही वो आपके राशि के हिसाब से है, तो चंद्रमा जिस राशि में वही आपकी राशि होती है, लेकिन कुंडली में और भी कई ग्रह होते हैं वो भी अपनी अपनी तरीके से कुंडली पर असर देते हैं। तो उस तरीके से भी देखा जाए तो कार्य क्षेत्र निश्चित करना पूरी कुंडली देखकर सहज होता है, लेकिन मिथुन राशि अगर आपकी हो तो आपकी जो दृष्टि है वो करीबन इसी प्रकार से होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। उसी प्रकार मिथुन राशि के लिए कौन सा ऐसा व्यवसाय है जो कि काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो सकता है, इसके संदर्भ में भी वीडियो अपलोड करने वाले हैं। तो आज का जो वीडियो है कि मिथुन राशि के व्यक्ति कौन से नौकरी में आगे बढ़, आगे बढ़ सकते हैं, इसके बारे में आपकी जो राय है, आपकी जो कमेंट्स है वो नीचे ज़रूर लिखना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।